Hello guys, welcome to our YouTube channel study with Aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी उत्तराखंड के सभी एग्जाम के रिगार्डिंग आप सभी को study with Aim के द्वारा हिंदी की क्लास प्रोवाइड कराई जा रही है। ये क्लास डेली शाम पाँच बजे आप सभी को प्रोवाइड कराई जाती है, जो कि आपके आगामी Uttarakhand Police, पटवारी, लेखपाल, फॉरेस्ट गार्ड व अन्य एक दिवसीय सभी परीक्षाओं हेतु काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो आप सभी लोग हमारी इस क्लास में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। और अभी तक काफ़ी सारी क्लासेस आपको हिंदी की प्रोवाइड करा दी गई हैं। जिन लोगों ने पुरानी क्लासेस नहीं देखी हैं, study with Aim पर प्लेलिस्ट अपडेट कर दी गई है, तो वहां पे आप विजिट करके अभी तक के सारे क्लासेस को एक साथ देख सकते हैं। तो चलिए आज के इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें, ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये भी study with Aim के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में दिए जा रहे हैं, तो आप क्विज ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस सीरीज़ को हम स्टार्ट करते हैं। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, शतरंज के खिलाड़ी किस विधा की रचना है? तो देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है। शतरंज के खिलाड़ी ये किस विधा की रचना है? ये एक कहानी है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और शतरंज के खिलाड़ी कहानी के रचनाकार कौन है पूछा जाए तो आपको याद रखना है मुंशी प्रेमचंद। मुंशी प्रेमचंद शतरंज के खिलाड़ी नामक कहानी के रचनाकार हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नांकित शब्दों में से उपसर्ग युक्त शब्द छाटिए। तो देखिए इनमें से उपसर्ग युक्त शब्द कौन सा हो जाएगा आपका? अनमोल। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। और उपसर्ग क्या होते हैं? उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं जो कि शब्दों के आरंभ में जुड़कर उनके अर्थ में विशेषता लाते हैं। तो शब्दों के आरंभ यानी फ्रंट में जुड़ जाते हैं उपसर्ग। तो अनमोल शब्द में कौन सा उपसर्ग है पूछा जाए तो इसका sandi vichhed करते हैं अनमोल शब्द का, तो अन धन मोल इसका sandi vichhed हो जाएगा। और उपसर्ग कौन सा है इसमें से? अन जो है इसमें उपसर्ग है। तो अनमोल शब्द में कौन सा उपसर्ग है ये भी पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, धार्मिक में प्रत्यय है। तो देखिए धार्मिक में प्रत्यय बताना है, तो देखिए आपको पता होगा कि प्रत्यय जो होते हैं वो शब्दों के एंड में जुड़ते हैं, उपसर्ग फ्रंट में हो गए और ऐसे ही प्रत्यय जो होंगे वो शब्दों के एंड में जुड़ेंगे। तो देखिए धार्मिक में बताना है तो कौन सा प्रत्यय हो जाएगा इसमें, एक प्रत्यय, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, झांसी की रानी किसकी रचना है? देखिए झांसी की रानी ये रचना है किसकी? सुभद्रा कुमारी चौहान की। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। झांसी की रानी जो है ये हिंदी भाषा की कवयित्री सुभद्रा कुमारी चौहान द्वारा लिखी गई एक कविता है और झांसी की रानी एक वीर रस की कविता है, वीर रस की ये कविता है जो उस दौर में लिखी गई जब हिंदी भाषा के साहित्य में छायावाद मुखर था और कविता तात्कालीन बुंदेली लोकगीत को आधार बनाकर लिखी गई थी। ये ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इस कविता को किस लोकगीत को आधार बनाकर लिखा गया ये भी पूछा जा सकता है। तो कविता जो है ये तात्कालीन बुलेन, बुंदेली, तात्कालीन बुंदेली लोकगीत को आधार बनाकर लिखी गई थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हितोपदेश शब्द में कौन सी संधि है? तो देखिए हितोपदेश जो शब्द है आपका इसमें हो जाएगी कौन सी संधि? गुण संधि। और गुण संधि में क्या होता है आपको कई बार बता चुकी हूँ। देखिए गुण संधि में यदि अ और आ, यदि अ और आ के बाद छोटी ई या बड़ी ई, छोटा उ या फिर बड़ा उ और री स्वर आए, तो ये ध्यान रखेंगे यदि अ और आ के बाद छोटी ई या बड़ी ई, छोटा उ या बड़ा उ या फिर री स्वर आए, तो दोनों के मिलने से क्रमशः क्या हो जाता है, ए ओ और अर हो जाता है। ए ओ और क्या हो जाता है, अर हो जाता है। तो अब देखिए यहाँ पे आपको हितोपदेश दिया है, इसमें हितोपदेश का हम sandi vichhed करते हैं, करते हैं तो क्या हो जाएगा, हित धन उपदेश, इसका सही sandi vichhed होता है हित धन उपदेश। तो इसमें देखें हित त यानी कि यहाँ पे कौन सा स्वर है, अ स्वर है, और यहाँ पे है आपका कौन सा स्वर, उ स्वर। तो अ और उ के मिलने से यहाँ पे क्या हो जा रहा है, ओ हो जा रहा है। तो क्या हो जाता है, ए, इन दोनों के मिलने से गुण संधि में अ और आ के बाद छोटी या बड़ी, छोटा उ या बड़ा उ और री स्वर आए तो दोनों के मिलने से ए ओ और अर हो जाता है। तो यहाँ पे क्या बन रहा है आपका, ओ बन जा रहा है। तो यानी कि हितोपदेश में कौन सी संधि हो जाएगी, गुण संधि हो जाएगी। तो गुण संधि का नियम पता होगा तो आप करेक्ट कर सकते हैं संधि से रिलेटेड क्वेश्चन गुण संधि से। ऐसे ही आपको दीर्घ संधि, विसर्ग संधि, स्वर संधि कई बार मैं समझाती हूँ क्लासेस में। तो पाँच बजे वाली जो हिंदी की ये क्लास है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके आगामी सभी एग्जाम के लिए, तो आप सभी लोग इसको फॉलो जरूर कीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंधा युग के रचनाकार कौन हैं? तो देखिए अंधा युग इसके रचनाकार हैं कौन? धर्मवीर भारती। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए धर्मवीर भारती आधुनिक हिंदी साहित्य के प्रमुख लेखक, कवि, नाटककार और सामाजिक विचारक थे और ये एक समय की प्रख्यात साप्ताहिक पत्रिका धर्म युग, धर्म युग जो साप्ताहिक पत्रिका थी, काफ़ी प्रख्यात साप्ताहिक पत्रिका थी ये एक समय की, तो इसके ये प्रधान संपादक थे। और देखिए धर्मवीर भारती जो है इन्हें वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और इनका जो अंधा युग रचना है, इनका एक प्रसिद्ध नाटक है ये अंधा युग जो है, ये एक किस विधा की रचना है ये भी पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना है ये एक क्या है, नाटक है। अगला क्वेश्चन है किस रस को रसराज कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए रसराज कहा जाता है किसको? देखिए रसराज कहा जाता है श्रृंगार रस को, रसराज श्रृंगार रस को कहा जाता है। और श्रृंगार रस के भेद पूछ लिए जाएं तो आपको पता रहना चाहिए इसके दो भेद होते हैं, एक तो होता है संयोग श्रृंगार, संयोग श्रृंगार और दूसरा होता है वियोग श्रृंगार। तो दो भेद हैं इसके श्रृंगार रस के। अगला क्वेश्चन देखिएगा, शांत रस का स्थायी भाव है। देखिए शांत रस का स्थायी भाव बताना है। स्थायी भाव क्या होता है? देखिए यह प्रधान भाव होता है, स्थायी भाव जो होता है ये एक प्रधान भाव होता है, इसे रस का आधार माना जाता है। इसे क्या माना जाता है? रस का आधार माना जाता है। किसको? स्थायी भाव को। अब शांत रस का आधार बताना है यानी कि स्थायी भाव बताना है, तो क्या हो जाएगा? शांत रस का स्थायी भाव होता है रति, सॉरी शांत, शांत रस का स्थायी भाव हो जाएगा यहाँ पे क्या? निर्वेद। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है निर्वेद। यानी कि निर्वेद का मतलब क्या होता है? घृणा या फिर ग्लानि, तो ये सभी निर्वेद के मतलब होते हैं। तो शांत रस का स्थायी भाव बताना है तो निर्वेद हो जाएगा। ऐसे ही श्रृंगार रस का आपसे स्थायी भाव पूछा जाए तो श्रृंगार रस का स्थायी भाव होता है रति यानी कि प्रेम। तो ये ध्यान रखेंगे, आपको ध्यान रखना है स्थायी भाव किस रस के क्या होते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संधि कितने प्रकार की होती है? तो देखिए संधि के प्रकार कितने होते हैं? तीन प्रकार होते हैं। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। संधि क्या होती है? दो वर्णों के परस्पर संयोग से उत्पन्न होने वाले परिवर्तन को ही संधि कहा जाता है। और वर्णों के आधार पर ध्यान दीजिएगा, वर्णों के आधार पर संधि जो होती है ये तीन प्रकार की होती है, तीन भेद होते हैं संधि के। कौन कौन से?
स्वर संधि, व्यंजन संधि और आपका तीसरी संधि कौन सी है? विसर्ग संधि। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो देखिए यहाँ पे आपको अष्ट अलग अलग तरीके से लिखकर बताया है, तो शुद्ध शब्द हो जाएगा आपका अष्ट, इस तरीके से ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नांकित में से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो देखिए इनमें से शुद्ध शब्द हो जाएगा आपको अंतर्ध्यान जो है अलग अलग तरीके से दिखाया गया है लिखा हुआ, तो किस तरीके से अंतर्ध्यान लिखा जाता है ये बताना है। तो जिन्हें आंसर आ रहा है कमेंट करके बताएं कमेंट सेक्शन में। आज का ये सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक कर लीजिए जल्दी से, लाइक तो बनता है ना, तो और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिएगा इस सेशन को। और चैनल अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है आप लोगों ने तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इतनी इंटरेस्टिंग क्लासेस आप मिस मत कीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लासेस हैं ये आपके आगामी सभी उत्तराखंड एग्ज़ाम के लिए। तो ऐसे ही क्लासेस देखने के लिए आप सभी लोग study with Aim को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। सुबह आपको सुबह दस बजे आपको क्लास प्रोवाइड करी करी गई थी, फिफ्टी क्वेश्चन का सेट दिया गया था, तो आउट ऑफ फिफ्टी कितने कितना स्कोर किया है वो भी आप कमेंट करके बताइएगा। जिन लोगों ने नहीं देखा है तो देख लीजिए, अभी भी टाइम है। और रात को आपका प्रैक्टिस सेट आने वाला है आठ बजे, उसके लिए भी आप सभी लोग तैयार रहिएगा। देखिए शुद्ध शब्द हो जाएगा अंतर्ध्यान किस तरीके से लिखा जाता है, इस तरीके से, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें, अनाथ का विलोम शब्द है। देखिए अनाथ का विलोम शब्द हो जाएगा क्या? सनाथ, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, करुण रस का स्थायी भाव है। तो देखिए यहाँ पे करुण रस का स्थायी भाव बताना है, तो बताएं क्या हो जाएगा स्थायी भाव करुण रस का? इसका हो जाएगा शोक, ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि जो इसमें प्रधान भाव होगा वो क्या हो जाएगा? शोक, करुण रस में। अगला क्वेश्चन है, आचरण की सभ्यता निबंध के रचनाकार कौन है? तो देखिए आचरण की सभ्यता ये एक निबंध है, किस विधा की रचना है पूछा जाता है ना, तो एक निबंध है ये और इसके रचनाकार बताने हैं। तो कौन इसके रचनाकार है? सरदार पूर्ण सिंह है। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है यहाँ पे आपका। देखिए आचरण की सभ्यता सरदार पूर्ण सिंह द्वारा लिखित एक भावात्मक निबंध है, ये एक भावात्मक निबंध है। और पूर्ण सिंह ने, सॉरी पूर्ण सिंह, सरदार पूर्ण सिंह की बात करें जन्म की, तो इनका जन्म कब हुआ? सत्रह फरवरी अठारह सौ इक्यासी में एबटाबाद में इनका जन्म हुआ और ये भारत के विशिष्ट निबंधकारों में से एक थे। और इसके अलावा देखिए ये देशभक्त, शिक्षाविद, अध्यापक, वैज्ञानिक एवं लेखक भी थे। और इसके साथ ही पंजाबी के ये जाने माने कवि थे। ध्यान दीजिएगा, सरदार पूर्ण सिंह जो हैं ये पंजाबी के जाने माने कवि थे और आधुनिक काव्य के संस्थापकों में पूर्ण सिंह की गणना होती है, ये भी ध्यान रखेंगे। आधुनिक जो काव्य है उसके संस्थापकों में इनकी गणना भी की जाती है। और मुख्य रचनाओं की अगर हम बात करें इनकी, तो हिंदी की जो रचनाएं हैं इनकी नोट कर लीजिएगा। हिंदी रचनाएं कौन-कौन सी हैं, हिंदी की कौन-कौन सी इनकी रचनाएं हैं, इंपॉर्टेंट है, आयोग द्वारा पूछा जा सकता है। तो देखिए हिंदी में इनकी रचनाएं हैं सच्ची वीरता, इसके अलावा कन्यादान, कन्यादान भी इनकी हिंदी की रचना है। इसके अलावा पवित्रता, पवित्रता ये भी इनकी हिंदी भाषा की रचना है। ऐसे ही आचरण की सभ्यता, आचरण की सभ्यता आपके क्वेश्चन में दिया है, ये भी इनका हिंदी में लिखा गया, अ, हिंदी की एक रचना है, हिंदी में लिखा गया ये एक निबंध है। इसके अलावा पंजाबी निबंध की बात करें हम, पंजाबी निबंधों की अगर हम बात करते हैं पंजाबी रचनाओं की, तो कौन-कौन सी इनकी पंजाबी रचनाएं हैं वो भी आप नोट कर लीजिएगा। अवी चलजोत, अवी चलजोत, इसके अलावा खुले मैदान, खुले खुंड, मेरा साईं, ये इनकी पंजाबी भाषा की रचनाएं हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, रामचंद्रिका किस कवि की कृति है ये बतानी है यहाँ पे। तो रामचंद्रिका जो है ये किस कवि की कृति है, यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा। जिन लोगों को आंसर आ रहा है आप कमेंट करके बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तो देखिए केशव दास इसका राइट आंसर है। रामचंद्रिका किस कवि की कृति है? केशव दास की, कवि केशव दास की। देखिए रामचंद्रिका हिंदी साहित्य के रीति काल के, ध्यान रखिएगा किस काल की ये रचना है ये भी पूछा जा सकता है। तो रीति काल के आरंभ के सुप्रसिद्ध कवि केशव दास द्वारा रचित महाकाव्य है। ध्यान रखिएगा केशव दास द्वारा रचित ये महाकाव्य है और उनचालीस सर्गों में विभाजित इस महाकाव्य में कुल सत्रह सौ सत्रह छंद हैं। कितने छंद हैं इसमें? सत्रह सौ सत्रह। और इसमें भगवान राम की कथा वर्णित है। फिर भी यह अन्य रामायणों की तरह भक्ति प्रधान ग्रंथ न होकर क्या है, काव्य प्रधान ग्रंथ है, ये ध्यान रखेंगे। अन्य जो रामायण है भगवान राम के, तो इसमें भक्ति प्रधान ग्रंथ रहते हैं वो, लेकिन ये जो ग्रंथ है ये काव्य ग्रंथ है। और केशव दास हिंदी साहित्य के रीति काल के कवि त्रयी में एक प्रमुख स्तंभ है, ये ध्यान रखेंगे। केशव दास जो है ये हिंदी साहित्य के रीति काल के कवि त्रयी के एक प्रमुख स्तंभ हैं। और इनके जन्म की बात करें तो वर्ष पंद्रह सौ पचपन ईस्वी में ओरछा में इनका जन्म हुआ था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जायसी द्वारा रचित पद्मावत किस भाषा में है? तो देखिए जायसी द्वारा रचित पद्मावत जो है ये किस भाषा में है बताना है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा अवधी भाषा। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। पद्मावत हिंदी साहित्य के अंतर्गत सूफी परंपरा का प्रसिद्ध महाकाव्य है। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे आपको बताए जा रहे हैं, इन्हें नोट कर लीजिएगा। पद्मावत जो है ये हिंदी साहित्य के अंतर्गत सूफी परंपरा, किस परंपरा? सूफी परंपरा का प्रसिद्ध महाकाव्य है और इसके रचनाकार मलिक मोहम्मद जायसी हैं। ध्यान दीजिएगा, मलिक मोहम्मद जायसी इसके रचनाकार हैं। और देखिए दोहा और चौपाई छंद में लिखे गए इस महाकाव्य की भाषा क्या है? अवधी। दोहा और चौपाई छंद में लिखे गए यह महाकाव्य है और इसकी भाषा है अवधी भाषा। इसकी रचना संवत 1540 में हुई थी। ये भी पॉइंट आपका इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मूल रूप से लोकोक्ति शब्द का प्रयोग किस भाषा में मिलता है? तो देखिए मूल रूप से लोकोक्ति शब्द का जो प्रयोग है ये मिलता है किस भाषा में? संस्कृत भाषा में। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें, हिंदी कोश में पहले कौन सा शब्द आएगा? तो देखिए हिंदी कोश में इन शब्दों में बताना है पहले कौन सा शब्द आएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दंड। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। सेशन शेयर नहीं किया है, जल्दी से सेशन को शेयर कर दीजिए आप सभी लोग। और फिर अगला क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित में कौन सा वर्ण अंतस्थ नहीं है? तो देखिए अंतस्थ व्यंजन जो होते हैं, मैंने बताया थे आपको कौन कौन से अंतस्थ वर्ण या फिर व्यंजन होते हैं। तो अंतस्थ की बात करते हैं जिन वर्णों का उच्चारण स्वर एवं व्यंजनों के बीच होता है तो उन्हें कहा जाता है अंतस्थ। जैसे कि य, र, ल, व, ये सभी आपके अंतस्थ व्यंजन हैं। अब देखिए इनमें से कौन सा अंतस्थ नहीं है आपका? य, र, ल, व, ब नहीं है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से महाप्राण ध्वनि कौन सी है? तो देखिए महाप्राण ध्वनि बतानी है, इसमें कौन सी है। ध्वनि की बात करते हैं तो भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है ध्वनि, आपको पता होगा, नहीं पता है तो ध्यान रखिए, भाषा की सबसे छोटी इकाई जो होती है इसको ध्वनि या फिर वर्ण कहा जाता है। और महाप्राण व्यंजन क्या होते हैं? महाप्राण ध्वनि या महाप्राण वर्ण भी इनको बोला जा सकता है। तो महाप्राण व्यंजन या वहाँ महाप्राण वर्ण वो होते हैं जिन्हें मुख्य रूप से जिन्हें मुख्य रूप से वायु प्रवाह के साथ बोला जाता है। महाप्राण वर्ण वे वर्ण होते हैं जिन्हें मुख्य रूप से वायु प्रवाह के साथ बोला जाता है, जैसे कि आपका ख, घ, झ, फ, ये सभी आपके महाप्राण ध्वनियाँ होती हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए कौन सा नहीं है महाप्राण, तो घ नहीं है, तो ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर। कौन सा है बताना है, तो घ यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। बाकी क, त, द नहीं है, तो कौन सा है ये बताना था, तो घ इसमें है। क, ख, ख, घ, झ और फ, ये आपकी महाप्राण ध्वनियाँ हो जाएंगी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रेल मंत्री किस कोटि का शब्द है? तो देखिए रेल मंत्री जो हो जाएगा ये एक आपका कैसा शब्द है? संकर शब्द है। दो अलग अलग भाषाओं से मिलकर बने शब्दों को क्या कहा जाता है? संकर शब्द कहा जाता है। रेल आपका अंग्रेजी भाषा का शब्द है और मंत्री किस भाषा का शब्द है आप कमेंट करके बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इंटरनेट के लिए हिंदी में शब्द है। तो देखिए इंटरनेट के लिए हिंदी में कौन सा शब्द हो जाएगा? आंतरिक जाल। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, जिसने प्रतिष्ठा प्राप्त की हो के लिए एक शब्द है। देखिए जिसने प्रतिष्ठा प्राप्त की हो इसके लिए एक शब्द होता है लब्ध प्रतिष्ठ। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, गिरीश का विच्छेद होगा। तो देखिए गिरीश का sandi vichhed बताना है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या? गिरी धन ईश, गिरी धन ईश। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और ये किस संधि का उदाहरण है ये भी पूछा जा सकता है। तो ये दीर्घ संधि का उदाहरण है आपका गिरीश, ये ध्यान रखेंगे। दीर्घ संधि में क्या होता है, जब ह्रस्व या दीर्घ अ छोटी और उ छोटा उ के बाद क्रमशः ह्रस्व या दीर्घ अ छोटी और छो, छोटा उ स्वर आए तो दोनों के मिलने से क्या हो जाता है, दोनों के को मिलाकर दीर्घ आ ई और आ ई और बड़ा उ हो जाता है, आ बड़ी ई और बड़ा उ हो जाता है। तो यहाँ पे देखें गिरिधन इस, ये आपका यहाँ पे कौन सा स्वर है, यहाँ पे है आपका छोटा उ और यहाँ पे है आपका बड़ी ई, सॉरी सॉरी यहाँ पे है आपका छोटी ई, छोटा ऊ नहीं छोटी ई है और बड़ी ई है। तो छोटी और बड़ी ई के मिलने से यहाँ पे बड़ी ई हो रही है, तो यानी कि यहाँ पे बड़ी ई की मात्रा लग रही आपकी ग्रीष्म में। यहाँ छोटी ई की मात्रा देख रहे हैं ना आप, तो यहाँ पे बड़ी ई की मात्रा यानी कि बड़ी ई, ई बन जाता है, छोटी ई और बड़ी ई योग से बड़ी ई बन जाएगा। तो ये दीर्घ का नियम होता है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखें, हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? तो हिंदी लिखी जाती है किस लिपि में? देवनागरी लिपि में। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए देवनागरी लिपि जो है ये नागरी लिपि की पश्चिम शाखा की प्रमुख लिपि है और यह लिपि बाईं से दाईं ओर लिखी जाने वाली लिपि है, ये ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिवा बावनी के रचयिता हैं। तो देखिए शिवा बावनी इसके रचयिता बताने हैं, तो इसके रचयिता है कौन? भूषण। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और लास्ट क्वेश्चन है इस सेशन का, भूले बिखरे चित्र उपन्यास के लेखक हैं। तो देखिए भूले बिखरे चित्र इस उपन्यास के लेखक बताने हैं, तो भगवती चरण वर्मा इसके लेखक हो जाएंगे। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो ओके गाइज, आज के इस सेशन में इतना ही। आई होप आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण क्लासेस आपको यहाँ पे प्रोवाइड की जा रही हैं study with Aim के द्वारा। काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है सभी आगामी एग्जाम्स के लिए ये क्लास। और रात को 8 बजे आपका प्रैक्टिस सेट आने वाला है, उसके लिए भी तैयार रहिएगा। 8 बजे उससे पहले क्विज़ कराई जाएगी, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप पर। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।